आम और दूज से बनाया गया आम का अलुबा मैं एक लीटर दूद्ध वाइल कर रहा हूं कि मैंने मीडियम साइज काम लिया इसको चील लूँगा और सब्सक्रापल को बाद कर देखें पुरी सिकेन उतर अब गया इस तरह से इसका पल्प पतार लेकर आए अगर आए अगर देखें इसका पल्प पतार दिया मने आपका अब इसको कटेनर कर लेता हूं इस तरह से अगरे दिये पल्प नेडी है इसको मैं थोड़ा करमराइस कर लूँगा एक चुले पर हमारा दूद्र कड़ रहा है और दूसरे चुले पर मैंने पड़ाई चड़ा दिया है इस पर हम मैंगो पल्प को करमराइस करेंगे अब दाला और इसमें मिला दिया मैंने एक चीनी चीनी पिकल लग गई है काफी हद तक पिकल गई है चीनी एक तम पिकल चुकी है अम इसमें मैंगो पल्प मिला देता हूं और इसमें मची तरह से पड़ा लेंगो जो मैं दूद अभी गुबाला था वो थोड़ा थोड़ा करके दालता हूं हम थोड़ी थोड़ी धर मैं थोड़ा पर करका दूद मिलाएंगे कुछ नेर्शाय और इसको मेडियम आख पर हम बॉइल होने लेंगे इस स्टेज़ पर मैं यह कुछ ड्रै फूट है और इसमें मिला लेता हूँ पाकी पचावा दूद मिला लेता हूँ मैं इसमें और इसको मैं अच्छी तरह से पकाऊंगा पहुंचा टेक्शर आया देखिए कॉंसेस्टेंसी बहुत थिक हो गई है इसको मैं दो से तीन मिनाट और पकाऊंगा मैं इसको अब सर्फ बढ़ लेता हूँ अब कर लेते हैं प्रांसफर कर लेते हैं प्रेपास यह आम के सूखे पीसीस हैं इससे मैं इसको कारिश्ट कर लोगा तो आम का हलुआ आम और दूज से बनाया गया आम का हलुआ अज़्ड़न कर दोधिए अज़्य कर दो दो झाल झाल झाल